Corpbiz.
Hello guys, hello everyone, myself advocate Harshit Bhardwaj, I am a certified public speaker too. आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि जैसे किराएदार और मकान मालिक की हम सबको पता है कितनी लड़ाइयाँ होती हैं, और हमारे भारत में चेक बाउंस के बाद सबसे ज़्यादा जिसके केस पेंडिंग है वो इनकी आपस की लड़ाई, Landlord और Tenant में जो आपस में लड़ाई होती है, इसी को लेके इनके जो केसेस है सबसे ज़्यादा पेंडिंग है चेक बाउंस के बाद। तो इस वीडियो को शुरू करने से पहले हमारे चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, और आपके पास कोई भी लीगल क्वेरी है हमारे पास डिस्क्रिप्शन में हमने आपको लिंक दे दिया है, उस पर आप हमें डायरेक्टली रीच कर सकते हैं। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। जैसे कि आप सबको पता है कि हमारे भारत में किराएदार और मकान मालिक को लेकर कोई ऐसा कोई क्लियर कानून नहीं है। तो 2 जून 2021 को हमारी यूनियन कैबिनेट ने कानून पास किया किराएदार और मकान मालिक के ही रिलेटेड में, जिसका नाम था मॉडल टेनेंसी एक्ट। तो हम इस एक्ट के बारे में जानेंगे, इसके क्या इंपॉर्टेंस है, इससे Landlord को क्या फ़ायदा है, इससे किराएदार को क्या फ़ायदा है और ये किस पर एप्लीकेबल है। तो एक एक करके हम सब चीज़ इसके बारे में जानेंगे। तो जैसे कि मैंने आपको बताया एप्लीकेबिलिटी, ये किस किस जगह पर एप्लीकेबल है। ये रेजिडेंशियल और कमर्शियल प्रॉपर्टीज पे ये जो एक्ट है मॉडल टेनेंसी का, ये लागू होगा। दूसरी चीज, होटल, धर्मशाला, इन सब चीजों पे ये एक्ट बिल्कुल भी लागू नहीं होगा। जैसे कि हमें इस एक्ट में कुछ चीजें हैं जिसका हमें ध्यान रखना है, जैसे कि Landlord और Tenant के बीच में एक रिटन एग्रीमेंट होना चाहिए, वो एग्रीमेंट रेंट अथॉरिटी में सबमिट होगा। उसके बाद अपने आप ऑनलाइन जो है वो डिटेल्स जो किराएदार है उसकी अपने आप ऑनलाइन वेबसाइट्स पे उसकी डिटेल्स अपने आप उसमें चढ़ जाएंगी, ठीक है ना। जिससे कि क्या होगा कि जो भी इनका डिस्प्यूट होगा तो कोर्ट में आधा टाइम तो यही लग जाता है कि किराएदार के बारे में जानने में, Landlord इसका मालिक है भी नहीं, तो इसलिए उसमें काफी फायदा आएगा। और इसके रिलेटेड एक Landlord ट्रिब्यूनल भी बनाई जाएगी जो मेक श्योर करेगी कि 60 दिन के अंदर Landlord और Tenant में जो भी डिस्प्यूट है वो सॉल्व किया जाए। अब इसमें हम ये जानेंगे कि Landlord को इस एक्ट से क्या फायदे होंगे। Landlord को इसमें यह फायदा होगा कि अगर किराएदार रेंट नहीं दे रहा है तो वो उससे डबल रेंट ले सकता है, और अगर किराएदार 2 महीने का रेंट नहीं दे रहा है तो वो जो मकान मालिक है वो किराएदार को इविक्शन यानी खाली करने का भी नोटिस उसको दे सकता है। अब हम जानेंगे कि किराएदार के पास क्या क्या फायदे होंगे इस एक्ट के अंदर। किराएदार के पास ये फायदे होंगे कि होता क्या है कि मकान मालिक अपनी property में किराएदार के पास बिना किसी की परमिशन लिए एंटर कर जाता है, शॉप में एंटर कर जाता है। अब मकान मालिक ऐसा नहीं कर सकता, मकान मालिक को पहले नोटिस देना पड़ेगा, उसके बाद ही वो प्रीमिसेस में एंटर करेगा जहां किराएदार रह रहा है। दूसरी चीज ये, जो भी स्ट्रक्चरल डैमेज होंगे वो सारा का सारा किराएदार नहीं देखेगा, वो सारा का सारा जिसकी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी वो होगी मकान मालिक की। मकान मालिक की सारे स्ट्रक्चरल डैमेजेस रिपेयर करेगा।
और जब भी उसको लग रहा है कि मुझे अपना मकान ये किराएदार को खाली करना है, उसको 6 महीने का प्रायर नोटिस या फिर 3 महीने का प्रायर नोटिस उसको देना पड़ेगा। तो और इसमें जो भी इनका जो केस होगा, जो भी डिस्प्यूट होगा, वो Landlord ट्रिब्यूनल या फिर लैंड ट्रिब्यूनल में जाएगा, और जिसमें कि इस कानून के अंदर ये कहता है कि 60 दिन के अंदर उन दोनों का जो भी डिस्प्यूट है वो सॉल्व कराया जाएगा। और आप जैसे कि इस वीडियो को देख रहे हैं, अगर आपको कोई भी क्वेरी है मकान मालिक से या अपने किराएदार से, तो हमें बताइएगा, जिससे कि हम आपका मैसेज आगे लेके जाएंगे और उस चीज़ को भी ध्यान में रखते हुए हम उस चीज़ के लिए चेंजेस के लिए आगे अपील करेंगे। अब हम इस वीडियो को यहीं खत्म करते हैं और आपकी कोई भी लीगल क्वेरी हो किसी से भी रिलेटेड, क्रिमिनल, सिविल, मैट्रिमोनियल, मैं आपको अपना भी नंबर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा, आप मुझे डायरेक्टली भी उस पर से कॉल कर सकते हैं। धन्यवाद।